इसीलिए हमने अपना एक वोट जो है वो सरकार को देने का काम किया है। और मुझे कोई परवाह नहीं है, मुझे ये परवाह नहीं है कि आगे चल करके मेरा मेंबरशिप रहता है या नहीं रहता है। शेर का बच्चा हूं, डरता नहीं हूं। और आज ये बात मैं आपके बीच में कहने के लिए आया हूं कि Sheohar को भी विकास के लिए आज आनंद मोहन जी जैसे पूर्व सांसद आपको मिलेंगे, Lovely Anand जी जैसी सांसद मिलेंगी, और हम आपके विधायक Sheohar से जो है वो आपके साथ हैं। लोग कहते हैं ऑफर की बात, हम लोग साबुनों के ऑफर को देखते थे कि मतलब दो साबुन पे जो है एक साबुन मुफ्त मिलता है, लेकिन हमारे साथ क्या ऑफर है? हमारे साथ ऑफर है कि आप एक सांसद चुनिए तो आपको एक विधायक मुफ्त, आपको एक पूर्व सांसद मुफ्त, मतलब एक के साथ दो फ्री। ऐसा कहीं ऑफर देखे हैं?
नमस्कार, आप देख रहे हैं darsh news, मैं हूं दिव्यांशु। Sheohar से विधायक जो कि आरजेडी के विधायक हैं लेकिन अब बागी हो गए हैं, Chetan Anand, Lovely Anand के बेटे आनंद मोहन और Lovely Anand के बेटे Chetan Anand ने आज अपनी मां के लिए एक जनसभा को संबोधित करते हुए बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि आप एक सांसद चुनिए, आपको दो फ्री मिलेंगे। बड़ा बयान उन्होंने दिया है और बड़ा ही दिलचस्प बयान उन्होंने दिया है। आज Sheohar के बेलसंड में एक जनसभा का आयोजन हुआ था जिसमें Lovely Anand के लिए प्रचार करने खुद CM Nitish Kumar पहुंचे थे। उनके साथ राज्यसभा सांसद जेडीयू के संजय झा, मंत्री रत्नेश सदा, मंत्री विजय चौधरी और तमाम जेडीयू के नेता पहुंचे हुए थे। और इस दौरान आनंद मोहन के दोनों बेटे अंशुमान और Chetan Anand दोनों ने जनसभा को संबोधित किया। Lovely Anand ने भी संबोधित किया, लेकिन जिसके बयान की सबसे अधिक चर्चा हो रही है, जिसके भाषण की सबसे अधिक चर्चा हो रही है, वो Chetan Anand हैं, क्योंकि Chetan Anand ने फ्री साबुन की बात की और उन्होंने कहा कि उसी तर्ज पर जैसे उन्होंने कहा कि दो साबुन पर एक साबुन फ्री मिलता है, ये ऑफर रहता है, लेकिन Sheohar की जनता के लिए एक ऑफर है कि वो एक सांसद चुने और उनको एक विधायक और एक पूर्व सांसद फ्री मिलेगा। तो हम आपको Chetan Anand का वो भाषण जरूर सुनाएंगे, सुनिए क्या कुछ कह रहे हैं Chetan Anand.
हमारी माँ यहाँ की जो प्रत्याशी हैं Lovely Anand जी, सभी लोगों को मेरा प्रणाम। आज ज्यादा कुछ हम कहेंगे नहीं समय को देखते हुए, लेकिन बस इतना जरूर कहेंगे कि जब हम, आपको पता है कि किस परिस्थिति में आज आपके बीच में हैं। लोग पूछते हैं जगह जगह जब हम जाते हैं कि आप कौन से जगह के विधायक हैं, तो हम उनको बोलते हैं हम आरजेडी के बागी विधायक हैं। अब बागी विधायक हो करके यहां पर जो है आरजेडी का जड़ से उसको खत्म करने के लिए हम संकल्प उठा लिए हैं।
और होता क्या है, मेरा भाई अभी अंशुमन बोल रहा था, सही बात है कि हमने उस जगह को बड़े करीब से देखा है। हमने देखा है कि वो लोग क्या चाहते थे। दो साल की सत्ता आई नहीं कि लूटना शुरू कर दिया। किस तरीके से जो है हर डिपार्टमेंट में घुसखोरी चालू हो गई थी। और हम देख रहे थे, पास रह करके देख रहे थे कि ये लोग सत्ता का दुरुपयोग दुरुपयोग कैसे होता है, वो कैसे किया जाता है, वो इन लोगों ने साफ तौर पे दिखा दिया था। यही कारण है कि आप लोगों के लिए, जनता के लिए, शिवहर के लिए, बिहार के लिए हमने ये फैसला लिया कि जब हमें वोटिंग करने का समय आया तो हम उस पक्ष में से इस पक्ष में उठ करके आ गए। हमने देखा कि बिहार के लिए नीतीश कुमार जी और देश के लिए प्रधानमंत्री मोदी जी बहुत जरूरी है, इसीलिए हमने अपना एक वोट जो है वो सरकार को देने का काम किया है। और मुझे कोई परवाह नहीं है, मुझे ये परवाह नहीं है कि आगे चल करके मेरा मेंबरशिप रहता है या नहीं रहता है। शेर का बच्चा हूं, डरता नहीं हूं। और आज ये बात मैं आपके बीच में कहने के लिए आया हूं कि शिवहर को भी विकास के लिए आज आनंद मोहन जी जैसे पूर्व सांसद आपको मिलेंगे, Lovely Anand जी जैसी सांसद मिलेंगी, और हम आपके विधायक शिवहर से जो है वो आपके साथ हैं। लोग कहते हैं ऑफर की बात, हम लोग साबुनों के ऑफर को देखते थे कि मतलब दो साबुन पे जो है एक साबुन मुफ्त मिलता है, लेकिन हमारे साथ क्या ऑफर है? हमारे साथ ऑफर है कि आप एक सांसद चुनिए तो आपको एक विधायक मुफ्त, आपको एक पूर्व सांसद मुफ्त, मतलब एक के साथ दो फ्री। ऐसा कहीं ऑफर देखे हैं? तो आप लोग सोचिए, ये ऑफर बहुत जरूरी है शिवहर के त्वरित विकास के लिए भी। और साथ ही साथ मैं ये कहूंगा कि आप अगर यहां पर तीर का बटन दबाएंगे तो ऊपर कमल खिलेगा, इसको जरूर ध्यान रखिएगा। तो यहां पर तीर दबाइए और इतना तीर का बौछार होना चाहिए कि लालटेन जो है वो बुझ ही नहीं जाए, उसका चकना चूर हो जाए। बस इतना ही कह करके अपनी बात को हम विराम करते हैं। जय हिंद, जय भारत, जय एनडीए।
तो सुना आपने आरजेडी के बागी विधायक Chetan Anand को। Chetan Anand चर्चा में तब आए थे जब नीतीश कुमार ने पलटी मारी थी, महागठबंधन का साथ छोड़कर जब एनडीए के साथ आए थे 28 जनवरी को, और जब विश्वास मत हासिल करना था 12 फरवरी को विधानसभा में, तब Chetan Anand ने नीतीश कुमार का साथ दिया था और वो महागठबंधन छोड़कर, आरजेडी छोड़कर जेडीयू की तरफ आ गए थे।
और तभी से ये उम्मीद लग रही थी कि Chetan Anand ने जो इस ये किया है, Chetan Anand ने जो जेडीयू का साथ दिया है विश्वास मत के दौरान, इसका उन्हें आने वाले समय में फ़ायदा मिलेगा और ऐसा हुआ भी। Lovely Anand पहले जेडीयू में शामिल हुई, फिर उन्हें Sheohar से उम्मीदवार बनाया जेडीयू ने। और रितु आनंद की लड़ाई है रितु जायसवाल से। जी हाँ, Lovely Anand की लड़ाई रितु जायसवाल से है। Lovely Anand के पति बाहुबली आनंद मोहन हैं, जो कि पहले सांसद रह चुके हैं Sheohar से, और रितु जायसवाल के पति आईएएस हैं और फिलहाल वो सीतामढ़ी के परिहार, माफ़ कीजिएगा, सीतामढ़ी के सिंहवाहिनी पंचायत के मुखिया हैं वो इस वक्त। पहले रितु जायसवाल ही थी इस पद पर और इस पद पर रहते हुए उन्होंने बहुत सारे काम किए थे जिसकी चर्चा हुई थी, अवार्ड भी उन्हें मिला था और उसके बाद ही रितु जायसवाल लाइमलाइट में आई थी। और उसके बाद 2020 के विधानसभा चुनाव में आरजेडी ने उन्हें सीतामढ़ी के ही परिहार विधानसभा सीट से उम्मीदवार बनाया था। हालांकि हार गई थी रितु जायसवाल, लेकिन इस बार रितु जायसवाल को लालू यादव ने Sheohar से कैंडिडेट बनाया है और बाहुबली आनंद मोहन की पत्नी Lovely Anand के खिलाफ वो ताल ठोक रही हैं, जनसंपर्क कर रही हैं और ऐसा कहा जा रहा है कि Sheohar में भीषण लड़ाई है दोनों के बीच, Sheohar में टक्कर का मुकाबला है Lovely Anand और रितु जायसवाल के बीच। तो देखिए क्या होता है, Sheohar की जनता किसे अपना सांसद चुनती है। लेकिन रितु जायसवाल जिस तरीके से प्रचार कर रही है, आक्रामक अवतार में है वो, आक्रामक तरीके से प्रचार कर रही हैं और लोगों से ये कह रही हैं कि आपको आईएएस की पत्नी चाहिए या फिर आईएएस के पत्नी के, आईएएस के हत्यारे की पत्नी चाहिए। तो इस तरीके से प्रचार वो कर रही हैं और Lovely Anand पर निशाना साध रही हैं, आनंद मोहन पर निशाना साध रही हैं। तो अब देखिए, चुनाव तो बड़ा दिलचस्प है। आज नीतीश कुमार पहुंचे थे, इससे पहले जेपी नड्डा पहुंचे थे कल उनके लिए प्रचार करने के लिए जनसभा को उन्होंने संबोधित किया था। और आज CM Nitish Kumar, मंत्री विजय चौधरी, राज्यसभा सांसद संजय झा और मंत्री रत्नेश सदा के साथ पहुंचे और जनसभा को संबोधित किया। और इस दौरान Chetan Anand का भाषण काफी वायरल हो रहा है। तो फिलहाल के लिए इतना ही, तमाम अपडेट्स देते रहेंगे, बने रहे darsh news के साथ।